Hello everyone, last lecture lecture में हमने प्रोकैरियोटिक सेल्स के बारे में पढ़ा था और I guess जो पैरामीशियम का स्पेलिंग था वो शायद इसमें गलत लिखा हुआ था, तो पैरामीशियम का स्पेलिंग सही कर लेना, देख लेना। और अगर फिर भी आपको मतलब वैसे आपके थोड़ा सा आपके लिए कन्वीनियंट हो उसके लिए आपको लिख भी देता हूँ। तो पैरामीशियम का स्पेलिंग होता है para M E C I U M, paramecium यही होता है। आप एक बार वापस से क्रॉस चेक भी कर लेना, हो सकता है मैं भी गलत हूँ, ठीक है। ऐसे ही ये वाला भी जो टर्म है इसमें भी आ, गलत लिखा हुआ थोड़ा सा। यूकैरियोटिक सेल्स होने चाहिए, तो यू की जगह पे ई एन लिखा हुआ है, एन की जगह पे यू होगा, ठीक है। तो इसको ठीक कर लेना, यूकैरियोटिक सेल्स। तो इसके बारे में क्या कह रहा है, बस वही प्रोकैरियोट्स में जो प्रॉब्लम्स थी, जो कमियां थी, वो सारे की सारी कमियां पूरी हो जाती हैं यूकैरियोटिक में। यूकैरियोटिक सेल्स में क्या कह रहा है, they have well defined nucleus, ठीक है, they are complex in structure, it contain more than one chromosome. हमने प्रोकैरियोट में देखा था एक ही क्रोमोसोम था। और nucleus is present, they are generally large, that is five to hundred micrometer, ये माइक्रो है, ठीक है। ये यू दिया हुआ है, यू की जगह पे ये म्यू होता है, यू में थोड़ा सा ये पीछे की तरफ ये पूंछ निकली हुई होती है, इसी को म्यू बोला जाता है। तो फाइव टू हंड्रेड माइक्रोमीटर होता है, यू, यू के आगे, म्यू के आगे एम लिखा हुआ होना चाहिए। तो प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स में और यूकैरियोट्स में आपको अंतर क्लियर हो गया होगा। आपको क्लास एट्थ में तो थोड़ा बहुत पता था ही इसके बारे में। अब आगे बढ़ते हैं। Various shapes of cell. Cells are found in various shapes such as round shape, spherical shape, oval shape, spindle shape and branch shape. तो कोई सा भी शेप हो सकता है और इसका, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जो भी अमीबा होता है, अमीबा का कोई सा भी शेप फिक्स नहीं है, वो कभी सर्कुलर शेप का भी होता है और एकदम अजीब से ऐसे ऐसे कर कर करके भी कोई शेप हो सकता है। तो सेल्स का कोई भी स्पेसिफिक स्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, स्पेसिफिक टाइप के सेल्स के स्पेसिफिक टाइप के स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम रेड ब्लड सेल्स के बारे में बात करें तो उनका एक स्पेसिफिक टाइप का स्ट्रक्चर है। ऐसे ही अगर हमारे स्किन के सेल्स के बारे में बात करिए तो उसका भी एक स्पेसिफिक टाइप का स्ट्रक्चर हो सकता है। अनियन पील जैसा कुछ दिखता है। अनियन पील मतलब अगर अनियन का ऊपर वाला लेयर बिल्कुल बिल्कुल पतला वाला लेयर निकालो और उसको माइक्रोस्कोप के अंडर में देखने की कोशिश करो, आगे आने वाले स्लाइड्स में वो शो भी करेगा आपको, वो एक वॉल जैसा कुछ स्ट्रक्चर होता है, लेकिन वेल डिफाइंड वॉल नहीं होता, ठीक है, जिसमें जैसे ईंटें लगी हुई होती हैं लेकिन एकदम प्रॉपर ईंटें उसमें नहीं होती हैं, थोड़ा सा एक रैंडमनेस उसमें होता है।
सेल ऑर्गेनेल्स, सेल ऑर्गेनेल्स में क्या क्या आते हैं उसके बारे में बताया हुआ। सबसे पहला तो न्यूक्लियस। तो सेल्स के अंदर जो भी पार्ट्स होते हैं उनके बारे में यहाँ पे डिफाइन करा हुआ है। Nucleus, it is a very important organelle of the cell as it regulates all the activities of the cell. मतलब ऐसे बोल सकते हो कि जैसे हमारा ब्रेन है, हमारे हमारा ब्रेन मेनली सारे फंक्शंस को कंट्रोल करता है। हमारे बॉडी में जो भी फंक्शंस हो रहे हैं, जो भी एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं, उन सारे एक्टिविटीज़ को जनरली ब्रेन ही मॉनिटर करता है या कंट्रोल करता है। वैसे ही न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी सेल का। उसके अंदर सारे के सारे फंक्शंस, जो भी ज़्यादातर करके फंक्शंस होने वाले हैं, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शंस होने वाले हैं, वो सारा का सारा न्यूक्लियस के अंदर ही होता है। तो न्यूक्लियस के जो अंदर की दुनिया है वो बहुत ही वास्ट वर्ल्ड है। आगे बढ़ते हैं। Nucleolus, it is a part of nuclear nuclear nucleus. It is known as factory of ribosomes. It helps in protein synthesis of the body. तो it is known as factory of ribosomes. Ribosomes के बारे में भी पढ़ने वाले हैं हम आगे, uh, लेकिन राइबोसोम्स जहाँ पे क्रिएट uh, होते हैं या फिर जहाँ पे uh, इनका डेवलपमेंट होता है, जहाँ पे uh, इनकी ग्रोथ होती है, उस जगह पे वो कहाँ पे होता है? न्यूक्लियोलस के अंदर होता है। It helps in protein synthesis of the body. तो प्रोटीन का जो सिंथेसिस होता है वो कहाँ पे हो रहा है? न्यूक्लियस न्यू न्यूक्लियोलस के अंदर हो रहा है, ठीक है। Chromosomes, they are vehicle of genes. Vehicles of genes मतलब ये जीन्स को कैरी करते हैं, कैरी करते हैं एक जनरेशन से लेके अगले जनरेशन तक। मतलब क्रोमोसोम्स ही हैं जिनकी वजह से आ, आपकी आपकी कुछ क्वालिटीज़ आपकी मम्मी या आपके पापा से मिल सकते हैं, ठीक है। That's why they are called vehicle of genes. Chromosomes ही जो हमारे मम्मी या पापा के ट्रेट्स हैं, उनका जो उनकी कुछ क्वालिटीज़ हैं, उन क्वालिटीज़ को उनसे हमारे हमारे तक जो है पास करते हैं, ठीक है। Genes are carried by chromosomes, ठीक है। Genes express our characteristics such as intelligence, complexion. ये कभी ये आ, मुझे लगता है कि इन पर्टिकुलर स्लाइड्स में आ, थोड़ा सा ज़्यादा ही words word meaning spelling mistakes हैं, तो उसको थोड़ा सा आप अवॉइड करोगे, ठीक है, और अपनी तरफ से सही स्पेलिंग लिखोगे। हाइट एटसेट्रा। तो वही है, क्रोमोसोम्स जो होते हैं इनकी वजह से ही हमारे जो मम्मी या पापा के ट्रेट्स हैं वो हम में आते हैं। कई बार तो कुछ ऐसी बीमारियां भी होती हैं जो एक जनरेशन से अगले जनरेशन तक पहुंचती हैं, ठीक है। तो तो इसीलिए जो है काफ़ी अपने आप को हेल्दी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अपना फूड हैबिट बहुत अच्छा होना चाहिए, अपनी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, अपने मतलब आपको थोड़ा ज़्यादा स्पोर्टी इन नेचर होना चाहिए, मतलब आप ज़्यादातर करके एक्टिव रहो। अगर खड़े हो रहे हो तो प्रॉपर खड़े रहो, खाने, खाना खा रहे हो तो बहुत प्रॉपर खाना खाओ, बेकार चीज़ें मत खाओ। जैसे ऑयली चीज़ें होती हैं, लोग जनरली बहुत ज़्यादा खाने लगे इस समय, खास करके जो चाइनीज़ चीज़ें हैं। तो चाइनीज़ फूड जितना ज़्यादा अवॉइड करना करना हो सके आपसे उतना ज़्यादा अवॉइड करना है। हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि ठीक है, टेस्ट थोड़ा सा चेंज करने के लिए कभी-कभी खाया जा सकता है, लेकिन जनरली इन चीज़ों को अवॉइड करना है ताकि हमारी जो अगली जनरेशन है उस पर एटलीस्ट हमारी वजह से कोई प्रॉब्लम ना आए। और वैसे भी आपको पता है कि आज के टाइम पे जो फूड हैबिट लोगों की बहुत ही बेकार हो चुकी है। फूड में जो पहले क्वालिटी हुआ करती थी वो अब क्वालिटीज़ नहीं रह गई, ठीक है। तो इन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए हमें क्या करना है कि एक प्रॉपर जो भी चीज़ें हमें बताई जाती हैं, आज के टाइम में डाइटिशियन इसलिए जो है बहुत ज़्यादा उनका इंपॉर्टेंट रोल हो गया है हमारी लाइफ में। अदरवाइज़ पहले के ज़माने में तो लोग इतना ज़्यादा अच्छा खाना पीना करते थे कि उनको डाइटिशियन की ज़रूरत भी नहीं पड़ती थी, ठीक है। तो जो ऑर्गेनेल्स हैं, ऑर्गेनेल्स में सबसे पहले हमने पढ़ा न्यूक्लियस, फिर न्यूक्लियोलस, फिर क्रोमोसोम्स। न्यूक्लियस आपको पता है, ठीक है, न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर आपको बिल्कुल क्लियर है, हमने पहले पढ़ा हुआ है। फिर न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस का स्ट्रक्चर आता है, ये न्यूक्लियस के अंदर ही होता है, ठीक है। इसके अंदर ही बाकी जो सारी एक्टिविटीज़ हमने राइबो, राइबोसोम्स के बारे में पढ़ा था वो सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, और प्रोटीन को सिंथेसाइज भी इसके अंदर ही हो, इसके अंदर ही ये प्रोटीन सिंथेसिस होता है। तो ये एक इंस्ट्रूमेंट है माइक्रोस्कोप, बहुत ही छोटा सा होता है, मतलब इसका जो लेंथ होगा, इसकी जो हाइट होगी ऑलमोस्ट थर्टी सेंटीमीटर के अराउंड होता है, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ा नहीं होता है, जो नॉर्मल माइक्रोस्कोप होता है जो जनरली इन लैब्स में होते हैं। उसी माइक्रोस्कोप के अंडर में हम चीज़ों के खास करके सेल्स वगैरह को ऑब्जर्व करते हैं, किसी भी तरह का, जैसे अनियन पील का अभी मैंने कुछ देर पहले एग्जांपल दिया था। इस तरह के जो छोटी मोटी चीज़ें हैं इनको हम इस तरह के माइक्रोस्कोप के अंडर में ही ऑब्ज़र्व करते हैं और उनके सेल्स को और उसकी पर और भी अंदर की चीज़ों को देखने की कोशिश करते हैं और उसको जो है एक तरीके से एक्सपीरियंस करने की कोशिश करते हैं। ये रहे क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स के बारे में भी हमने डिस्कस किया हुआ पिछले क्लास में कि कैसे क्रोमोसोम्स जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि हम आ, हमारा जो जेंडर है वो मेल होगा या फीमेल होगा, वो क्रोमोसोम्स पे वो भी डिसाइड, क्रोमोसोम्स ही वो भी डिसाइड करते हैं कि हम आ, हमारा जो बर्थ होने वाला है वो एक लड़के का होगा या फिर लड़की का होगा, ठीक है। तो ऐसा ही करके कुछ स्ट्रक्चर होता है। अभी तो बस ये सब चीज़ें बस देख लो और समझ लो कि एक, एक आपको आइडिया लग जाए कि कौन सी चीज़ें कैसे दिखती हैं। फिर आता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये भी ऑर्गेनेल्स में ही आता है। It is located around the nucleus of the cells. ये न्यूक्लियस के अंदर नहीं है, न्यूक्लियस के अराउंड है। एंडोप्लाज्मिक जो रेटिकुलम्स होते हैं, they are large network like structure. Network like structure होगा, जैसे एक तरीके का वेब लाइक स्ट्रक्चर होगा। It looks like longs लॉन्ग ट्यूब्यूल्स और राउंड और ऑब्लॉन्ग बैग्स, वेसिकल्स। तो ये ट्यूब के ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर भी हो सकता है, राउंड भी हो सकता है और एक सैक जैसा कुछ स्ट्रक्चर भी हो सकता है। They are of two types, rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum. तो इसको एस ई आर लिख देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The main function of endoplasmic reticulum are de detoxification of detoxification होता है, सॉरी इसको थोड़ा सा सही कर लेना, डिटॉक्स करता है ये, detoxification of poisonous material and exchanging of materials. तो बेसिकली क्या होता है, जैसे हमारा एक्सक्रीशन सिस्टम होता है, हम आ, हमारे बॉडी में जो भी पॉइजनस चीज़ें होती हैं वो आ, एक तो हमारे स्किन के थ्रू बाहर निकल सकती हैं, हम जब एक्सक्रीट करते हैं उसके थ्रू भी बाहर निकल सकती हैं, और जब हम हमारे आ, जब यूरिनेशन के थ्रू भी बाहर निकल सकते हैं। तो डिटॉक्सीफाई करता है सेल्स को एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है, ठीक है। Functions of rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum is the site of protein and they manufacture proteins. Manufacture कर रहे हैं प्रोटीन्स को, ये आपको याद रखना है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होते हैं वो प्रोटीन को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, और प्रोटीन्स को सिंथेसाइज कौन कर रहा था, न्यूक्लियस के अंदर हो रहा था, राइबोसोम्स कर रहे थे। It consists of many ribosomes and so the surface is rough and they, uh, they are named after rough endoplasmic reticulum. क्योंकि ये बहुत सारे इन पे राइबोसोम्स चिपके हुए होते हैं इसीलिए, और उसी की वजह से इनका जो सरफेस होता है वो थोड़ा सा रफ टाइप का हो जाता है टेक्सचर, इसलिए इनका नाम पड़ गया है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब इससे आपको पता चलता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का नाम स्मूथ क्यों पड़ा, उसके पीछे यही रीज़न होगा, उसका जो सरफेस होगा वो बहुत ज़्यादा स्मूथ होगा, ठीक है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स हैं, देखो कैसा भी स्ट्रक्चर है, आ, मतलब कई बार ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर भी हो सकता है, सैक लाइक स्ट्रक्चर भी हो सकता है, किसी भी तरह का स्ट्रक्चर। यहाँ पे खास करके हमें ट्यूबुलर टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा है, ठीक है। Nuclear membrane, it is the outermost layer of the nucleus. Nucleus, nucleus के अराउंड एक वॉल होता है न्यूक्लियस का, ताकि न्यूक्लियस का के अंदर का जो मटेरियल है वो बाहर ना निकल पाए, ठीक है। It helps in the exchange of materials. It contains chromosomes. तो क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो न्यूक्लियस के अंदर ही होते हैं। आज के लिए मुझे लगता है कि इतना बहुत है, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।